एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कोमामारू आइजन को मारता है और आइजन उसे रोक लेता है। तभी कोमामारू बोलता है, तुमने सबको धोखा दिया है, इसके लिए मैं तुम्हें माफ़ नहीं कर सकता, तुम्हें भी नहीं टोसेन। तभी कोमामारू अपना पास याद करता है, तभी टोसेन प्रैक्टिस करता है, तभी वो कोमामारू से सॉरी बोलता है क्योंकि गलती से कोमामारू को लग जाती है। तभी टोसेन अपना नाम बोलता है, मैं हूँ कोनामे टोसेन, अच्छा लगा तुमसे मिलके। तभी टोसेन बोलता है, तुम अपने स्पिरिचुअल प्रेशर को छुपाने में बहुत अच्छे हो, मैं देख नहीं सकता, पर मैं लोगों को स्पिरिचुअल प्रेशर से ढूंढ सकता हूँ। तभी थोड़े दिनों बाद टोसेन कोमामारू से सेरेटे में मिलता है और बोलता है, साजिन कोमामारू, ये तुम हो, बहुत टाइम बाद मिले हम। और हाँ, मैं सुना कि तुम thirteen quad guard squad join कर रहे हो, तो तुम मेरे कमांडर से मिलो, वो बहुत अच्छे हैं, वो तुम्हें स्क्वाड में लेंगे। तभी वहाँ पे आइजन आता है और बोलता है, तुम ही कोमामारू हो, तुम्हारे बारे में बताया मुझे टोसेन ने, मैं हूँ सोस्के आइजन, मैं स्क्वाड फाइव का ल्यूटेनेंट हूँ। तभी टोसेन और कोमामारू बातें करते हैं। तभी टोसेन पूछता है, तुमने thirteen quad guard squad join क्यों की है? तो कोमामारू बोलता है, मैं अपना कर्ज उतारना चाहता हूँ जिसने मेरी हेल्प की उन पे, और तुम क्यों ज्वाइन की? तभी सीन प्रेजेंट में आता है। तभी कोमामारू आइजन पर अटैक करता है और आइजन अटैक टॉर्च कर लेता है। तभी कोमामारू टोसेन को बोलता है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो टोसेन, मुझे जवाब दो। पर टोसेन कुछ नहीं बोलता। तभी कोमामारू अपनी बानकाई निकालता है। तभी आइजन कोमामारू के आगे एक अपना कीडो स्पेल यूज करता है, हाकुडो नंबर 90 कुरोहित्सुगी। तभी कोमामारू के आगे ब्लैक वॉल आ जाती है और अचानक कोमामारू गिर जाता है। तभी इचिगो बोलता है, दो कैप्टन के बीच में बैटल हो रही है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। तभी आइजन बोलता है, क्योका स्विगेत्सु पूरी तरह से वश में कर देती है, ये तो खतरनाक है, अगर ये इतनी खतरनाक ना होती तो यहाँ से निकलना नामुमकिन हो जाता। तभी गिन बोलता है, हाडो 90, ये बहुत डरावना था, मुझे लगा कि ये मेरे ध्यान में नहीं होगा, तभी आपने इसे मास्टर किया होगा। तो आइजन बोलता है, नहीं, ये तो फेलियर था। अटैक तुमने जो देखा वो खाली 0.25 परसेंट डिस्ट्रक्टिव पावर था, इसे कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। तभी वहाँ पे उर्यू चैड ओरिहिमे सब पहुँच जाते हैं। तो गिन बोलता है, नहीं तुम यहाँ नहीं आ सकते। तभी आइजन बोलता है, अभी रुकिया, जब मैंने तुम्हें ह्यूमन वर्ल्ड में ढूंढा पहली चीज़ मैंने की वो कि मैं सेंट्रल 46 में गया और सबको मार दिया। और ईसाने ने खाली इतना ही बताया होगा कि आइजन ने अपनी झूठी मौत का नाटक किया, उन्हें सेंट्रल 46 में मार दिया, पर यह पूरी तरह से सही नहीं है। जब मैंने तुम्हें ढूंढा तभी ही मैं सेंट्रल 46 में सबको मार दिया और मेरी क्योका स्विगेत्सु का यूज़ करके सब बताया कि रुकिया का एग्जीक्यूशन करना है और मैंने ही स्क्वाड सिक्स के मेंबर्स को अरेस्ट करने के लिए ऑर्डर दिया था। तो मैंने सिंपल तरीका ढूंढा तुम्हें सोग्योकू से एग्जीक्यूशन करवाने के लिए होग्योकू को हासिल करना, और फिर मैंने अपनी झूठी मौत का नाटक किया और मैं अंडरग्राउंड हो गया क्योंकि मुझे पता था कि तुम्हारे रयोका दोस्त तुम्हें बचाने ज़रूर आएंगे और एग्जीक्यूशन फेल हो जाएगा। और खाली दो ही तरीके हैं होग्योकू को तुम्हारी गीगाई में से निकालने के, एक सोग्योकू और दूसरा तरीका जो सोल और होग्योकू को अलग करके, और वो दूसरा तरीका मैंने ढूंढ लिया है और ये मेथड मेरे को अंडरग्राउंड असेंबली हॉल में ही मिलता। मैं बहुत सर्च किया उराहारा की इन्वेंशन पर। तभी आइजेन वो गैजेट को स्टार्ट करता है और रुकिया पर अटैक करके होग्योकू को निकाल लेता है और बोलता है, ये होग्योकू इतना छोटा होगा मुझे पता नहीं था, और ये गैजेट ने रुकिया को भी कुछ नहीं किया। कितनी अच्छी टेक्निक है और ये बुरा हुआ, मेरा काम अब हो गया है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, मार दो इसे गिन। तभी गिन रुकिया पर अटैक करता है। तभी बीच में बयाकुया आ जाता है और अटैक को खुद पर ले लेता है। तो रुकिया बोलती है, क्यों भाई क्यों आपने ये किया। तभी आइजन रुकिया के पास जाता है। तभी वहाँ पर जिडानबो और कुकाकू पहुँच जाते हैं। तभी कुकाकू अपना हाडो स्पेल बोलती है, हाडो नंबर 63 रायको हो। तभी वहाँ पे योरोइची और सुइफोन भी पहुँच जाते हैं। तभी गिन बोलता है, ये तो बहुत बुरा हुआ, तो अभी मैं क्या करूँ। तभी वहाँ पे रेनगिकू आती है और गिन को पकड़ लेती है और बोलती है, हिलने की कोशिश भी मत करना। तभी गिन बोलता है, ओ कैप्टन आइजन, मैं कुछ नहीं कर सकता, अब मैं पकड़ा गया। तभी योरोइची बोलती है, अभी तुम हार गए आइजन। तो आइजन बोलता है, तुमने कुछ कहा क्या?
तो योरोइची बोलती है, तुम समझ नहीं पा रहे हो क्या? तुम्हारे पास अब कोई भी जगह नहीं है यहाँ से भागने की। तभी वहाँ पर उकिटाके क्योराकू, हेड कैप्टन यामामोटो, इकाकू और टेत्सुजाइमोन सब वहाँ पहुँच जाते हैं। तभी आइजेन हंसता है और बोलता है, सॉरी पर मेरे जाने का टाइम आ गया है। तभी ऊपर से एक पोर्टल खुलता है और उसमें से मैनोस ग्रांडे दिखते हैं तो सोइफोन शॉक हो जाती है। तभी आइजेन के नीचे से पत्थर हवा में उड़ने लगता है तो टेत्सुजाइमोन अटैक करने जाता है तो हेड कैप्टन यामामोटो टेत्सुजाइमोन को रोकते हैं और बोलते हैं, वो लाइट एक वेपन है, उसका नाम नेगाशियन है। ये टेक्निक है जो मैनोस ग्रांडे यूज़ करते हैं अपने दोस्तों को बचाने के लिए। जो भी इस लाइट में होता है उसके लिए बाहर आना इम्पॉसिबल होता है और जो बाहर है उनको अंदर जाना इम्पॉसिबल होता है। तभी कोमामारू बोलता है, टोसेन वापस आ जाओ, तुम्हें याद है तुमने मुझे बोला था कि तुम सोल रीपर तुम्हारी मरी हुई दोस्त के लिए बनना चाहते थे, तुम्हारे जस्टिस के लिए, अभी तुम्हारा जस्टिस कहाँ गया? तो टोसेन बोलता है, मैंने कहा था जिस रास्ते में कम खून बहेगा वो ही रास्ता मैं चूज करूँगा। तभी उकिटाके आइजेन से पूछते हैं, तुम ये क्यों कर रहे हो? तो आइजेन बोलता है, मैं ये सब सबसे ज़्यादा स्ट्रांग बनने के लिए कर रहा हूँ। तो तुम पागल हो, मैं भगवान बनूंगा जल्दी ही और अभी से मैं टॉप पर रहूँगा। चलो good bye soul reapers, good bye Ryoka boy. तभी आइजेन वहाँ से चला जाता है और एक सोल रीपर बोलता है, जल्दी से मेडिकल टीम को बुलाओ। तभी वहाँ पे मेडिकल टीम पहुँच जाती है। तभी वो सोल रीपर ओरिहिमे को देख के उसकी हीलिंग पावर्स की तारीफ करता है। तभी वहाँ पर कैप्टन उनोहाना आती है तो वो सोल रीपर पूछता है, क्या अभी कैप्टन हित्सुगाया और मोमो ठीक है? तो उनोहाना बोलती है, वो लोग मौत से बाहर है, पर अब आगे सब उन लोगों पर डिपेंड करता है। तभी उनोहाना बयाकुया के पास जाती है। तभी उनोहाना रुकिया को बुलाती है और बोलती है, तुम्हारे भाई को तुमसे कुछ बात करनी है। तभी रुकिया वहाँ जाती है तो बयाकुया बोलता है, मुझे कुछ बताना है तुम्हें, ये एक पुरानी स्टोरी है, कुछ पचास साल पुरानी, तभी मैंने अपनी वाइफ को खो दिया था। तो रुकिया बोलती है, लेडी हिसाने, मुझे पता है और सब लोग मुझे बोलते थे कि मैं उनकी तरह दिखती हूँ, इसीलिए सब मुझसे प्यार करते थे और अपनी छोटी बहन की तरह रखते थे। तो बयाकुया बोलता है, वो इसीलिए क्योंकि मैंने सबको बोला था, पर ये एक झूठ है और हिसाने तुम्हारी बड़ी बहन है, वो और तुम दोनों ह्यूमन वर्ल्ड में मर गए थे और तुम दोनों रुकॉन डिस्ट्रिक्ट में भटक रहे थे, पर वो लाइफ बहुत बुरी थी, इसीलिए उसने तुम्हें वहाँ पे ही छोड़ दिया। पर जब हिसाने मेरी वाइफ बनी, तब वो तुम्हें रोज़ ढूंढा करती थी और उसके लिए वो बहुत बुरा फील करती थी। और हमारे पाँच साल शादी के पूरे होने के बाद वो मर गई। तब वो बोल रही थी कि जब मैं मर जाऊँ तो तुम मेरी बहन को ढूंढना और उसे इस घर में लेके आना, पर उसको बताना मत कि मैं उसकी बहन हूँ, प्लीज़, और तुम उसका ध्यान रखना। और मैंने तुम्हें वही साल में देखा और तुम्हें एडॉप्ट कर लिया, पर सब मुझे मना बोल रहे थे एक रुकॉन डिस्ट्रिक्ट वाले को घर में रखने के लिए। तो मैंने सबका विरोध किया और मैंने हिसाने को जो प्रॉमिस किया था उसे पूरा किया। और दूसरी तरफ मैंने मेरे मॉम और डैड को भी प्रॉमिस किया कि मैं अपने लॉस को कभी नहीं तोड़ूंगा। मैं इतना डिस्पिरेट हो गया कि मैं हिसाने की आखिरी ख्वाहिश को भी पूरा नहीं कर पाया। तो मैं दो कस्में खाई, वही मेरी गलती थी। जब तुम्हें मौत की सज़ा सुनाई तो मैं बहुत बुरी हालत में आ गया कि मैं क्या करूं, अपने पेरेंट्स की कसम को पूरा करूं या फिर हिसाने की कसम को पूरा करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। पर इचिगो कुरोसाकी ने मेरे को बहुत हेल्प की, उसके लिए उसको थैंक यू बोलता हूँ। और रुकिया मुझे माफ़ कर देना। तभी एपिसोड ख़त्म।